नमस्ते everyone, let's continue Bade Ghar Ki Beti, written by Munshi Premchand ji. This is part 4 video and link of previous videos given in description below. हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि श्रीकंठ सिंह को जब पता चलता है कि उसके पीछे घर पे क्या-क्या हुआ, तो वह बेनी माधव सिंह से कहता है कि अब मैं इस घर में नहीं रह सकता हूँ। और अब देखते हैं आगे। तो श्रीकंठ सिंह जब कहता है कि मेरे पीछे ये ये सब हो रहा है, खड़ाऊ, चप्पल, जूते की बौछार हो रही है, ये हम मैं कभी सहन नहीं कर सकता हूँ। और सच मानिए कि मेरे लिए यही कुछ कम नहीं कि लाल बिहारी को मैंने कुछ दंड नहीं दिया, कोई सजा नहीं दी। अब, अब तक तो बेनी माधव सिंह समझाने की कोशिश कर रहे थे श्रीकंठ सिंह के पिता, पर अब धीरे-धीरे उनको भी गुस्सा आ गया। ऐसी बात और न सुन सके वो, और वो बोले, लाल बिहारी तुम्हारा भाई है, उससे कभी भूल चूक हो उसके कान पकड़ो, लेकिन, लेकिन घर छोड़ने की बात मत करो। तो कहीं ना कहीं बेनी माधव सिंह कह रहे हैं कि तुम्हारा भाई है, अगर गलती हुई है तो कान पकड़ो, मतलब सजा दो, बुरा भला कहो, पर ऐसी बातें मत करो। तो श्रीकंठ सिंह कहता है, लाल बिहारी को मैं अपना भाई नहीं समझता। बेनी माधव सिंह एक स्त्री के पीछे? जी नहीं, उसकी क्रूरता और अविवेक के कारण। श्रीकंठ सिंह उसकी क्रूरता, जी कितना क्रूएल है वो, और अविवेक, ना बुद्धि ना समझी के कारण मैं उसे अपना भाई नहीं समझता। दोनों कुछ देर चुप रहे। ठाकुर साहब लड़के का क्रोध शांत करना चाहते थे, किसी ना किसी तरह वो श्रीकंठ सिंह का गुस्सा शांत करना चाहते थे, लेकिन यह नहीं स्वीकार करना चाहते थे कि लाल बिहारी ने कोई अनुचित काम किया है। तो बेनी माधव सिंह ये नहीं समझना चाहते थे कि मेरे बेटे ने कोई गलती की है, नहीं, बट हाँ वो बात को बढ़ाना भी नहीं चाहते थे और चाहते थे कि श्रीकंठ सिंह का गुस्सा शांत हो जाए, उनके बड़े बेटे का। इसी बीच में गांव के कई और सज्जन हुक्के चिलम के बहाने वहां आ बैठे। हुक्का चिलम, गांव के बुजुर्ग इकट्ठा हो जाते थे जैसे कोई बात लेके, और हुक्के चिलम के बहाने इकट्ठा हो जाते थे। तो वैसे गांव के कुछ लोग उनके घर पे आ गए और कई स्त्रियों ने, गांव की औरतों ने जब यह सुना कि श्रीकंठ सिंह पत्नी के पीछे पिता से लड़ने पर तैयार है, तो उन्हें बड़ा हर्ष हुआ, क्योंकि गांव की औरतें श्रीकंठ सिंह को ज्यादा पसंद नहीं करती थी, क्योंकि उन्हें लगता था कि श्रीकंठ सिंह हमेशा उनकी ही गलती निकालता है और उन्हें सम्मिलित परिवार में ही रहना चाहिए, ऐसा वगैरह के उपदेश देता था। तो आज अपनी पत्नी के कारण वो पिता से भी लड़ने को तैयार हो गया। तो कहीं ना कहीं एक तरह की खुशी गांव की स्त्रियों को हो रही थी। दोनों पक्षों की मधुर वाणियां सुनने के लिए उनकी आत्माएं अकुलाने लगी।
मधुर वाणियां मतलब सरकास्टिक वे में कहा गया है कि दोनों की जो दोनों मतलब श्रीकंठ सिंह और उनके पिता बेनी माधव सिंह, उनके बीच में जो आर्ग्यूमेंट्स हो रहे थे उन्हें सुनने के लिए गांव के लोग अब कहीं ना कहीं बेचैन हो रहे थे। अरे इनके घर पे भी झगड़ा हो रहा है ऐसा। गांव में कुछ ऐसे कुटिल मनुष्य, बुरे मनुष्य भी थे जो इस स्कूल की, इस परिवार की नीतिपूर्ण गति पर मन ही मन जलते थे। तो हमको पता है कि श्रीकंठ सिंह पढ़ा लिखा है, गांव उनका जो घर है बेनी माधव सिंह का संपन्न है और एक नीतिपूर्ण गति, that is a rightful progress हम जैसे कह सकते हैं कि बिना कोई गलत काम किए एक प्रोग्रेस होती है घर की, उससे कहीं ना कहीं घर के गांव के लोग जल रहे थे, तो वो जेलस फील कर रहे थे। तो अब उन्हें कहीं ना कहीं खुशी मिल रही थी कि चलो इनके घर पे भी झगड़ा हो रहा है। इस महानुभावों की शुभकामनाएं आज पूरी होती दिखाई दी। तो सार्केस्टिक वे में कहा गया है, व्यंग्यात्मक वे में कहा गया है कि इस महानुभाव, इन ग्रेट लोग जो गांव की ग्रेट पीपल है, महान लोग हैं, उनकी इच्छा आज कहीं ना कहीं पूरी हो रही थी। कोई हुक्का पीने और कोई लगान की रसीद दिखाने के बहाने आकर बैठ गए। लगान टैक्स रिसिप्ट, टैक्स की जो रिसिप्ट होती है वो, या कोई हुक्का पीने, ऐसा कोई ना कोई बहाना लेके आज सब बेनी माधव सिंह के घर पे देखने आ रहे हैं कि अरे झगड़ा कैसे होता है करके। बेनी माधव सिंह पुराने आदमी थे, ओल्ड। इन भावों को ताड़ गए, इन भावों को पहचान गए, इरादों को जान गए। उन्हें समझ में आ गया कि गांव के लोग किस इंटेंशन से आ रहे हैं मेरे घर पे। अब उन्होंने निश्चय किया कि चाहे कुछ भी क्यों ना हो, इस द्वेषियों को ताली बजाने का अवसर न दूंगा। तो उन्होंने सोच लिया था कि कुछ भी क्यों ना हो, मैं ये जो गांव के जो द्वेषी लोग, मतलब जेलस पीपल, उनको ये मौका नहीं दूंगा कि वो खुश हो, ताली बजाए। तुरंत कोमल शब्दों में बोले। तो अब उन्होंने अपना गुस्सा अचानक से शांत कर लिया और वो श्रीकंठ सिंह से प्यार से बोल रहे, बेटा मैं तुमसे बाहर नहीं हूँ, तुम्हारा जी जो चाहे करो, अब तो लड़के से अपराध हो गया। तो अब वो उसे बोल रहे कि अब तो बेटे मतलब लाल बिहारी से गलती हो गई है और मैं तो तुम्हारे साथ ही हूँ, तुमसे अलग थोड़ी ही हूँ मैं, और अब तो गलती हो गई है करके वह अब आ, वे मतलब बेनी माधव सिंह सारी बातों को ठंडा करना चाहता था। इलाहाबाद का अनुभव रहित झल्लाया हुआ ग्रेजुएट इस बात को समझ न सका।
मतलब इलाहाबाद जहाँ पे इन्होंने श्रीकंठ सिंह ने अपना ग्रेजुएशन बीए कंप्लीट किया था, अब जॉब है, पर अनुभव रहित अनुभव रहित क्यों कह रहा है लेखक उन्हें? किस चीज का अनुभव नहीं है? नौकरी का? नहीं, नौकरी का अनुभव तो है। ये जो गांव के लोग जिस इंटेंशन से घर में आ रहे हैं और मजे देखने के लिए आ रहे हैं, इन सब चीजों का जो ऐसे भी लोग होते हैं, इन सब चीजों का श्रीकंठ को कोई अनुभव नहीं है। इसलिए यहाँ पे लेखक कह रहा है कि इलाहाबाद का ये जो अनुभव रहित, इस तरह का एक्सपीरियंस लेस जो इंसान है, ग्रेजुएट है, पर वो इन बात को समझ नहीं पा रहा था। क्यों? क्योंकि उसे तो डिबेटिंग क्लब में अपनी बात पर अड़ने की आदत थी। मतलब जहाँ डिबेट्स होते हैं वहां हम अपनी बात पे अड़े रहते हैं। पढ़ा लिखा है तो कॉलेज में जैसे डिबेट्स होते हैं वैसे, तो उसको वही आदत थी। इन हथकंडों की उसे क्या खबर, इन हथकंडे मतलब चाल की उन्हें क्या खबर कि जब लोग आते हैं तमाशा देखने, ये सब उसकी समझ के बाहर की बात थी। किसके समझ के बाहर की बात थी? श्रीकंठ सिंह के। बाप ने जिस मतलब से बात पलटी थी वह उसकी समझ में ना आई। तो उसे समझ में नहीं आ रहा था कि अचानक से मेरे पिता ऐसा धीरे शब्दों में कोमल से क्यों बात कर रहे हैं। बोला, मैं लाल बिहारी के साथ अब इस घर में नहीं रह सकता। वो अभी भी गुस्से में ही था, उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था कि कोई गांव के लोग सुन रहे नहीं सुन रहे। बेनी माधव सिंह ने पुचकारा, प्यार से बोला, बेटा बुद्धिमान लोग मूर्खों की बात पर ध्यान नहीं देते। बुद्धिमान लोग श्रीकंठ सिंह और मूर्ख लाल बिहारी सिंह। तो तुम तो बुद्धिमान हो, तुम्हें श्रीकंठ सिंह की बात पर ध्यान नहीं देना चाहिए। वह बेसमझ लड़का है, कम समझ का, उससे जो कुछ भूल हुई है तुम बड़े होकर क्षमा करो, मतलब तुम उसे माफ कर दो, बात इधर खत्म करो। श्रीकंठ सिंह को आवेश आ गया, गुस्सा आ गया, बोले उसकी इस दुष्टता को मैं कदापि नहीं सह सकता। मतलब उसके इस बुरे काम को, ये गलत काम को इनफैक्ट मैं नहीं सहन करूंगा। या तो वही घर में रहेगा या मैं। आपको यदि वह अधिक प्यारा है तो मुझे विदा कीजिए, मतलब आपको अगर वो प्यारा है तो मुझे विदा कीजिए, मुझे जाने दीजिए। मैं अपना भार संभाल लूंगा, मैं अपना जीवन यापन कर लूंगा, मतलब मैं उतना सक्षम हूँ, उतना कमा लेता हूँ कि अपना घर चला लूंगा। यदि मुझे रखना चाहते हैं तो उससे कहिए जहां चाहे चला जाए, बस यह मेरा अंतिम निश्चय है। तो श्रीकंठ कहते हैं कि या तो आप उसका साइड लो तो मुझे जाने दो, और ये अगर आप मेरे साइड रहना चाहते हो, बेनी माधव सिंह को अपने पिता को कह रहा है कि अगर आप मेरे साथ रहना चाहते हो तो फिर उसे कहिए कि लाल बिहारी को कहिए कि वो चला जाए, बस दिस इज माय लास्ट जो भी डिसीजन है वो, यह मेरा अंतिम निश्चय है। लाल बिहारी दरवाजे की चौखट पर दरवाजे की चौखट पर चुपचाप खड़ा बड़े भाई की बातें सुन रहा था। अब लाल बिहारी सब देख रहा था कि किस तरह श्रीकंठ से अचानक से गुस्सा होके कह रहा है कि हम साथ नहीं रह सकते। वह श्रीकंठ के सामने चारपाई पर बैठ जाए, हुक्का पी ले या पान खा ले। बाप का भी वह लिहाज न करता था जितने बड़े भाई का। मतलब लाल बिहारी अपने भाई से बहुत ज़्यादा प्यार करता था और वह बहुत ज़्यादा उनकी इज़्ज़त इज़्ज़त करता था। तो पुराने जमाने में जैसे कभी लाल बिहारी श्रीकंठ के सामने चारपाई पर बैठ जाए या मतलब बड़ों के सामने पुराने जमाने में कैसे कि हमें बैठते नहीं है दैट इज़ हम अपना रिस्पेक्ट कैसे शो करें, इज़्ज़त कैसे शो करें जो हम देते सामने वाले को तो हम उनके सामने बैठते नहीं थे। या अपने से बड़ों के सामने हुक्का पी लो या पान खा लो, दोस्तों के साथ ठीक है, पर घर के बड़ों के सामने नहीं करते हैं। तो लाल बिहारी ये सब काम एक बार अपने पिता के सामने कर लेते, पर वो कभी श्रीकंठ के सामने न चारपाई पर बैठ जाए या पान खा ले, इतना भी हिम्मत नहीं करता था। मतलब वो अपने भाई की बहुत ज़्यादा लिहाज, इज़्ज़त करता था, रिस्पेक्ट करता था। श्रीकंठ का भी उस पर हार्दिक स्नेह था। अब यहाँ बताया जा रहा है कि श्रीकंठ सिंह और लाल बिहारी का रिश्ता कैसा था। तो श्रीकंठ पर, श्रीकंठ भी अपने छोटे भाई पे बहुत प्यार करता था उनसे। अपने होश में उन्होंने कभी से घुड़का तक न था, घुड़का तक न था, कभी डांटा या मारा तक न था। जब वह इलाहाबाद से आते तो उसके लिए कोई ना कोई वस्तु अवश्य लाते। जब वह बाहर इलाहाबाद में जहाँ उनका श्रीकंठ सिंह पढ़ लिख के नौकरी करने लगे थे, तो जब वहाँ से आते तो मतलब कभी हमेशा लाल बिहारी के लिए, अपने छोटे भाई के लिए कोई ना कोई चीज लाते थे। मुक्तर की जोड़ी उन्होंने ही बनवा दी थी। व्हाट इज मुक्तर? मुक्तर जो वुडन का बना रहता है, लकड़े का रहता है, वो एक्सरसाइज करने के लिए ऐसा जिसे डम्बेल जिसे कहते हैं हम लोग, और पुराने जमाने में आपने बहुत से मूवीज में भी देखा होगा, ऐसा करके उसका कुछ शेप रहता है, ऐसा ऐसा करके वुडन का रहता है, और पहलवान लोग उसे भारी रहता है और उठा के उससे एक्सरसाइज करते हैं। तो मुगदर की जोड़ी उन्होंने ही बनवा दी थी। श्रीकंठ ने लाल बिहारी के लिए बनवाई थी, क्योंकि वो पहलवान टाइप आदमी था, पहलवानी का शौक था उसे। पिछले साल जब उसने, लाल बिहारी ने अपने से डोड़े जवान को ड्योरे मतलब वन एंड हाफ टाइम्स ज्यादा ताकतवर इंसान को नाग पंचमी के दिन दंगल में पछाड़ दिया। दंगल जहाँ कुश्ती होती है, तो कुश्ती में जब लाल बिहारी ने अपने से ज्यादा ताकतवर ड्योरे जवान को हरा दिया था, तो पुलकित होकर, खुश होकर अखाड़े में जाकर उसे गले से लगा लिया और पांच रुपए के पैसे लुटाए थे। तो <clears throat> उस वक्त श्रीकंठ सिंह ने पांच रुपए खुशी से बांटे थे और मुगदर की ऐसी जोड़ी अपने भाई के लिए लाए थे। इन शॉर्ट वो भी अपने भाई से बहुत प्यार करता था। ऐसे भाई के मुंह से आज ऐसी हृदय विदारक बात सुनकर लाल बिहारी को बड़ी ग्लानि हुई। हृदय विदारक, विदारक मतलब दिल को तोड़ने वाली बात सुनकर कि अब हम साथ नहीं रह सकते। अब कहीं ना कहीं लाल बिहारी को गिल्ट फील हो रहा है। वह फूट फूट कर रोने लगा। इसमें संदेह ही नहीं कि अपने किए पर वह पछता रहा था। उसे अब अपनी गलती कहीं ना कहीं समझ में आ रही थी। भाई के आने के एक दिन पहले से उसकी छाती धड़कती थी कि देखो भैया क्या कहते हैं। मतलब भाई के आने के एक दिन पहले वो कहीं ना कहीं डर रहा था कि अरे भैया क्या कहेंगे, अब कुछ ज्यादा हो गया तो, क्योंकि वो भैया से बहुत इज्जत करता था उनकी। मैं उनके सम्मुख कैसे जाऊंगा, लाल बिहारी सोच रहा है, उनसे कैसे बोलूंगा, मेरी आंखें उनके सामना कैसे उठेगी, उनके सामने कैसे उठा के मैं उनसे कैसे बात करूंगा। उसने समझा था, पर लाल बिहारी को लग रहा था कि भैया मुझे बुलाकर समझा देंगे कि अरे तुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था सब बोल के। पर इसके विपरीत आज तो उन्हें कठोरता की मूर्ति बने हुए पाया। कठोरता की मूर्ति कौन बन गया था? कठोरता की मूर्ति लाल बिहारी का बड़ा भाई श्रीकंठ सिंह आज बहुत कठोर बन गए थे। आज वो सिर्फ समझा नहीं रहे थे, उन्होंने डिसीजन ले लिया था कि अब हम साथ नहीं रह सकते। वह मूर्ख था, परंतु उसका मन कहता था कि भैया मेरे साथ अन्याय कर रहे हैं। वो मूर्ख था मतलब वो इतना समझदार नहीं था, परंतु उसको अब मन में से लग रहा है कि भैया मेरे साथ गलत कर रहे हैं, ऐसा उनको नहीं करना चाहिए। यदि श्रीकंठ सिंह उन्हें अकेले में बुला लेता, अकेले में बुला के दो चार कड़ी बात कह देते, कुछ बोल देते, या दो चार तमाचे भी लगा देते, दो चार थप्पड़ भी लगा देते, तो भी उन्हें इतना दुख ना होता। कदाचित मतलब शायद तो फिर भी अगर ऐसा भी कुछ कर लेता श्रीकंठ सिंह तो लाल बिहारी इतना दुखी नहीं होता। पर भाई का यह कहना कि अब मैं इसकी सूरत नहीं देखना चाहता, ये लाल बिहारी से सहन नहीं हो पा रहा है। मतलब हमें यहाँ समझ में आ रहा है कि लाल लाल बिहारी कम समझ का है पर बहुत भावुक है।
वह रो भावुक इमोशनल, वह रोता हुआ घर आया, कोठरी में जाकर कपड़े पहने, आंखें पोछी। तो उसने एक भी बार श्रीकंठ से बात नहीं की। वो अंदर घर आके कपड़े वपड़े पहन के आंखें पोछी, मतलब चेंज करके कपड़े, आंखें वांखें पोछी, रोया हुआ था तो जैसे कोई यह ना समझे कि वो रो रहा था। अरे पहलवान है, इमेज तो बिगड़नी नहीं चाहिए, इसलिए उसने अपनी आंखें पोंछ ली। इसके उपरांत वह आनंदी के द्वार पर आकर बोला, अपनी भाभी, अपनी भावज, भावज मतलब भाभी, आनंदी के पास आकर लाल बिहारी बोलता है कि भाभी, भैया ने निश्चय किया है कि मेरे साथ इस घर में ना रहेंगे, अब वे मेरा मुंह भी नहीं देखना चाहते, इसलिए मैं जाता हूँ, उन्हें फिर मुंह ना दिखाऊंगा, मुंह ना दिखाऊंगा, मैं उन्हें अपनी शक्ल नहीं दिखाऊंगा, क्योंकि वो नहीं चाहते कि वो मेरे साथ रहे और मेरा चेहरा देखे। वो देखो हर बात मान रहा है श्रीकंठ सिंह की। मुझसे जो कुछ अपराध हुआ उसे क्षमा करना, और वह उसे क्षमा भी मांग रहा है, मतलब मुझे माफ कर दो। यह कहते कहते लाल बिहारी का गला भर आया, गला भर आना, रोना आ जाना। जिस समय लाल बिहारी सिर झुकाए आनंदी के द्वार पे खड़ा था, उसी समय श्रीकंठ सिंह भी आंखें लाल किए बाहर से आए। Try to understand, Lal Bihari Anandi के कमरे तक जाके ये दोनों बात कर रहे थे। तो जिस समय लाल बिहारी अपना सिर झुका के सॉरी कह रहे हैं आनंदी को और बात कर रहे हैं, उसी वक्त उस कमरे में श्रीकंठ सिंह भी गुस्से में आंख लाल किए, मतलब गुस्से में उस कमरे में बाहर से आते हैं। परंतु भाई ने देखा तो घृणा से आंख फेर ली और कतरा कर निकल गए। मतलब आनंदी और लाल बिहारी दोनों बात कर रहे हैं, लाल बिहारी का सर झुका हुआ है, श्रीकंठ सिंह गुस्से में आता है, वो देखता है लाल बिहारी को, पर उसके आंखों में इतनी नफरत है अपने भाई के लिए, अचानक से इतना गुस्सा है कि वो जैसे वो है ही नहीं, ऐसा करके साइड से निकल गए। उन्होंने एक बार भी लाल बिहारी से बात नहीं की, मानो उसकी परछाई से दूर भागना चाहते हैं। मानो श्रीकंठ सिंह लाल बिहारी से दूर भागना चाहते, बहुत गुस्से में था श्रीकंठ सिंह। आनंदी ने लाल बिहारी की शिकायत की थी, लेकिन अब मन में पछता रही थी। आनंदी ने ही लाल बिहारी की शिकायत की थी क्योंकि उस समय उसे बहुत बुरा लगा था, पर अब वो कहीं ना कहीं पछता रही थी। क्यों पछता रही थी? क्योंकि वो स्वभाव से ही दयालु थी, दयालु थी, दयालु बहुत काइंड थी, बड़ा मन था उसका, उदार थी, सूझबूझ, समझदार।
उसे इसका तनिक भी ध्यान न था कि बात इतनी बढ़ जाएगी। मतलब आनंदी ने नहीं सोचा था कि बात घर में दो भाइयों के अलग होने तक की बात हो जाएगी। वह मन में अपने पति पर झुझला रही थी कि ये इतने गर्म क्यों होते हैं। तो अब आनंदी ने जब लाल बिहारी को रोते हुए देखा, वो ऐसे ही काइंड हार्टेड थी, दयालु थी, तो अब वो कहीं ना कहीं मन में सोच रही थी कि अरे ये इतने गर्म क्यों होते हैं। जब उसने लाल बिहारी को दरवाजे पे खड़े यह कहते सुना कि अब मैं जाता हूँ, मुझसे जो कुछ हुआ क्षमा करना, माफ करो, तो उसका जो रहा सहा क्रोध भी था, जो गुस्सा था, वो भी पानी हो गया और वह रोने लगी, मतलब वो भी रोने लगी। उसका गुस्सा अब शांत हो गया लाल बिहारी को देख के, माफी मांग के कहते हुए कि अब मैं जा रहा हूँ करके। मन का मैल धोने के लिए नयन जल से उपयुक्त और कोई वस्तु नहीं। मतलब हमारे मन में जो भी नेगेटिविटी है, गिल्ट है या पछतावा है या जो भी बुरा है, वो मन का जो मैल है उसे धोने के लिए नयन जल, आंसू, उससे उपयुक्त कोई और जल नहीं है। श्रीकंठ को देखकर आनंदी ने कहा, लाल बाहर खड़े बहुत रो रहे हैं। अब आनंदी अपने पति को बोल रही है कि लाल, लाल बिहारी सिंह बाहर खड़े बहुत रो रहे हैं। तो मैं क्या करूं? श्रीकंठ गुस्से में, तो मैं क्या करूं? भीतर बुला लो, मेरी जीभ में आग लगे आग, मैंने कहाँ से ये झगड़ा उठाया। तो अब आनंदी बात को संभाल रही है, श्रीखंड को समझा रही है कि अरे वो बाहर खड़े रो रहे तो तुम उन्हें अंदर बुला लो, मेरी जीभ में आग लगे, मतलब मेरी इस टंग पे वो बोल रही है, मतलब कि मैंने कहाँ ये झगड़ा करवाया और कहाँ ये बात उठाई। मैं नहीं बुलाऊंगा श्रीकंठ सिंह, पछताओगे, उन्हें बहुत ग्लानि हो गई है, ऐसा ना कहो कि वह चल दे। तो आनंदी समझा रही है कि देखो अब पछताओगे, उन्हें मतलब लाल बिहारी को बहुत ग्लानि हो गई है, ऐसा ना कहो कि वह चल दे, उन्हें अब पछतावा हो रहा है, ऐसा ना हो कि वह यहाँ से च-, इस घर से चले जाए। श्रीकंठ सिंह न उठे, पर श्रीकंठ सिंह लाल बिहारी को रोकने के लिए नहीं उठा। इतने में लाल बिहारी ने फिर कहा, लाल बिहारी जाते हुए घर से दूर से कह रहा है, भाभी भैया से मेरा प्रणाम कह दो, वे मेरा मुंह नहीं देखना चाहते, इसलिए मैं अपना मुंह उन्हें न दिखाऊंगा। लाल बिहारी इतना कहा लौट पड़ा और शीघ्रता से दरवाजे की ओर बढ़ा, बाहर जाने की ओर निकल रहा था। अंत में आनंदी कमरे से निकली, आनंदी उसके पीछे पीछे कमरे से निकली और उसका हाथ पकड़ लिया और लाल बिहारी ने पीछे मुड़कर देखा और आंखों में आंसू भरकर बोला, मुझे जाने दो। कहाँ जा रहे हो?
आनंदी पूछ रही है, कहाँ जा रहे हो? जहाँ कोई मेरा मुंह न देखे, मैं तुम लोगों के साथ रहने योग्य नहीं हूं। तो आनंदी बोली, तुम्हें मेरी सौगंध, अब एक पग भी आगे न बढ़ाना। तो आनंदी अपनी कसम, सौगंध, कसम देके लाल बिहारी को रोक लेती है। तो लाल बिहारी, जब तक मुझे यह ना मालूम हो जाए कि भैया का मन मेरी तरफ से साफ हो गया है, मतलब उन्होंने मुझे माफ कर दिया है, तब तक मैं इस घर में कदापि ना रहूंगा। अब श्रीकंठ सिंह का हृदय भी पिघला, उसका भी गुस्सा शांत हुआ। उन्होंने बाहर आकर, कमरे से बाहर आकर लाल बिहारी को गले से लगा लिया। दोनों भाई खूब फूट फूट कर रोए। लाल बिहारी ने सिसकते हुए कहा, रोते हुए, अब कभी मत कहिएगा कि तुम्हारा मुंह न देखूंगा। इसके सिवा आप जो दंड देंगे मैं स्वीकार कर लूंगा, सहर्ष स्वीकार कर लूंगा। मतलब कभी ये मत कहना कि मैं तेरा चेहरा नहीं देखूंगा, और कोई सजा दोगे तो मुझे मंजूर है। ऐसा करके दोनों भाई अब श्रीकंठ सिंह और लाल बिहारी गले मिल रहे हैं। श्रीकंठ ने कांपते हुए स्वर में कहा, लल्लू, इन बातों को बिल्कुल भूल जाओ, ईश्वर चाहेगा तो फिर ऐसा अवसर ना आएगा। तो अब श्रीकंठ भी प्यार से अपने भाई को बोल रहे हैं, लल्लू ये सब भूल जा, अगर भगवान ने चाहा तो अब हमारे घर में ऐसे दिन वापस नहीं आएंगे। बेनी माधव सिंह बाहर से आ रहे थे। दोनों भाइयों को गले मिलते देखकर आनंद आनंद से पुलकित हो गए, खुश हो गए बेनी माधव सिंह, पिता भी खुश हो गए और बोल उठे, क्या बोले? बड़े घर की बेटियां ऐसी ही होती है, बिगड़ता हुआ काम बना लेती है। अब बेनी माधव सिंह आनंदी की तारीफ कर रहे हैं कि वह सचमुच बड़े घर की बेटी है, मतलब सचमुच उस घर की बेटी है जहाँ पे बेटियों को इतने अच्छे संस्कार दिए गए हैं और इतना अच्छा समझदारी सूझबूझ भरा व्यवहार उसकी बेटी ने करके दोनों भाइयों को अलग होने से बचा लिया था। तो जिस घर में ऐसे संस्कार दिए जाते हैं जहाँ की बेटियां सूझबूझ समझदारी से रिश्तों को टूटने से बचा लेती है, उस घर को यहाँ पे कहा गया है कि बड़े घर की बेटियां मतलब आनंदी ऐसी ही होती है, बिगड़ता हुआ काम भी बना लेती है। गांव में जिसने ये किस्सा सुना, वृत्तांत मतलब किस्सा, उसी ने इन शब्दों में आनंदी की उदारता को सराहा। आनंदी का जो उदारता मतलब उसका जो उदार मन था, बड़ा मन जिसमें माफ कर दिया उसने लाल बिहारी को और दोनों भाइयों को अलग होने से बचा लिया, रिश्तों को टूटने से बचा लिया। तो गांव के लोगों ने जिसने भी सुना आनंदी की तारीफ की और कहा, बड़े घर की बेटियां ऐसी ही होती है। तो इसी के साथ ये कहानी का एक हैप्पी एंडिंग होता है।
और ये कहानी खत्म होती है। I hope you all enjoyed and understood this chapter. Keep learning. Do subscribe the channel. Bye bye.